गुड डे एवरीवन, तो Rahul's Classes में आपका फिर से स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग real numbers को आगे बढ़ाते हुए exercise 1D के क्वेश्चन नंबर 1 टू 5 तक डिस्कस करेंगे, ठीक है। 1 टू 5 डिस्कस करेंगे। और इसके पहले के वीडियोस क्या है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर कमेंट बॉक्स में जाकर चेक कीजिए, वहां पे मैंने उसका प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया, ठीक है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ हम लोग मूव करते हैं। देखिए क्वेश्चन 1 बनाने से पहले आपके लिए एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है, मैं ऐसे ही करूंगा कि हमेशा आपके लिए कुछ कुछ एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन लगाते रहूंगा ताकि आप उसको भी रिवीजन करते जाइए, ठीक है। इसका जो यहाँ पे दिख रहा है क्वेश्चन यूक्लिड डिवीजन लेमा जो इस टाइप का है, उसका क्या करना, उसका ए होगा कि बी होगा, सी होगा कि डी होगा, इसका कमेंट में आपको आंसर देना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ हम लोग मूव करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या बोल रहा है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। हम लोग को डेफिनेशन देना, ठीक है, किसका, रेशनल नंबर का, सेकंड किसका, इरेशनल नंबर का, थर्ड किसका, real numbers का। इसमें हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ डेफिनेशन देख लेते हैं और ठीक है। चलिए तो हम लोग देखते हैं। देखिए फर्स्ट क्या है मेरे पास, रेशनल नंबर। रेशनल नंबर क्या बोल रहा है, the numbers of, uh, the numbers of the form P by Q, मतलब कोई भी नंबर जिसको हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में एक्सप्रेस, एक्सप्रेस कर पाए उसको क्या कहेंगे हम लोग, रेशनल नंबर कहेंगे। जैसे एग्जांपल के लिए फाइव बाई टू, ठीक है, थ्री, थ्री मेरा रेशनल नंबर होगा क्या, होगा, क्यों, क्योंकि थ्री बाई वन है, ठीक है। चलिए अब ये आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक है, कि मेरा जीरो, जीरो एक रेशनल नंबर होगा कि नहीं होगा, इसको भी आप कमेंट में बताइए कि जीरो मेरा रेशनल नंबर होगा कि क्या होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग रेशनल नंबर का डेफिनेशन जान चुके हैं, अब हम लोग देखेंगे किसका, इरेशनल नंबर, ठीक है। अभी इसमें इरेशनल नंबर का बस डेफिनेशन देख लीजिए क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 2 में इसी का मैं क्या करूंगा, डिटेल एक्सप्लेनेशन लाऊंगा, उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें जो जो टर्म्स यूज हो रहे हैं। जैसे देखिए इसमें क्या लिखा गया है, the numbers which when expressed in decimal form, मतलब जब किसी भी नंबर को जब डेसिमल फॉर्मेट में चेंज किया जाता है तो क्या कर रहा है, expressible as non terminating, non terminating and non repeating. इन सभी को क्वेश्चन नंबर 2 में समझेंगे। अभी यहाँ पे देख लीजिए कि इसका डेफिनेशन होता है, ठीक है। Non terminating and non repeating decimal are known as irrational number, ठीक है। अभी रट लीजिए क्वेश्चन नंबर 2 में हम लोग अच्छे से ये जो नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है, टर्मिनेटिंग क्या होता है, सबको अच्छे से उसका दम एक एक क्या करेंगे हम लोग, खोल देंगे धागा, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्या है मेरे पास, real numbers. Real numbers क्या है, कोई भी नंबर जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, जिसको हम लोग नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, उसको क्या कहेंगे हम लोग, real numbers कह देंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ हम लोग मूव कर रहे हैं।
अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में करना क्या है, क्वेश्चन पढ़ लीजिए, क्या बोला गया है, classify the following numbers as rational और इरेशनल। मतलब क्या है, जितने भी मेरे पास क्वेश्चन नंबर टू में नंबर्स दिए गए हैं सभी को आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा रेशनल होगा और कौन सा इरेशनल होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या सीखेंगे, इरेशनल नंबर होता क्या है और उसको कैसे पहचानेंगे, उसके रूल को जान लेंगे। यहाँ पे जो लगा हुआ है ये इरेशनल नंबर को पहचानने का रूल है, ठीक है। और जो इरेशनल नहीं होगा उसको हम लोग रेशनल बोल देंगे, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले इरेशनल नंबर का डेफिनेशन देख चुके हैं क्वेश्चन नंबर वन में, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं क्या बोला जा रहा है। The number that are expressible as non terminating, ठीक है। हम लोग लिख के रखे हैं कि नॉन टर्मिनेटिंग समझेंगे, टर्मिनेटिंग समझेंगे, रिपीटिंग समझेंगे, नॉन रिपीटिंग समझेंगे। चारों पार्ट को समझ जाएंगे तो हम लोग समझ जाएंगे कि मेरा क्या रेशनल इरेशनल नंबर क्या होता है, ठीक है। डेफिनेशन पढ़ लीजिए, non terminating and non repeating decimal when expressed in decimal form are known as irrational number, ठीक है। डेफिनेशन पढ़ लिए। अब हम लोग सबसे पहले इन चारों टर्म्स को जान लेते हैं, उसके बाद हम लोग समझ जाएंगे कि मेरा इरेशनल नंबर्स क्या होता है, ठीक है। सबसे पहली बात टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग क्या कहते, किसको कहते हैं? देखिए, अगर हम लोग किसी नंबर को डिवाइड दे रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं ट्वेल्व को फाइव से दे रहे हैं, ठीक है, ट्वेल्व को क्या कर रहे हैं, फाइव से दे रहे हैं, ठीक है। और डेसिमल के बाद इसमें जाहिर सी बात है डेसिमल आएगा, ठीक है, डेसिमल आएगा, टू टाइम्स में टेन लगाइए, यहाँ पे टू आ जाएगा। अब यहाँ पे तो हम लोग डेसिमल लगाएंगे, ठीक है, डेसिमल लगाए ना। अब डेसिमल लगाने के बाद हम लोग क्या करते हैं, जीरो लगाकर इसको देखते हैं कटता है कि नहीं कटता है, तो ये फोर टाइम्स में टोटली तरह से डिविजिबल हो गया। मतलब क्या कि डेसिमल के बाद अगर ये कहीं पे जाके स्टॉप हो जाए, मतलब इसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं बचे और यहीं पे ये खत्म हो जाए, तो उसको हम लोग क्या कह देंगे, टर्मिनेटिंग कह देंगे, ठीक है। टर्मिनेटिंग का मतलब आप समझ चुके हैं, मतलब डेसिमल के बाद कहीं पे जाके वो एंड हो जाए उसका, ठीक है। तो नॉन टर्मिनेटिंग क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होगा कि डेसिमल के बाद वो कहीं भी जाकर एंड नहीं होगा। मतलब एक एग्जांपल से समझिए, देखिए मान लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं टेन और ठीक है थ्री ऐसे कर रहे हैं, इसको थ्री टाइम्स में लगाएंगे तो ये मेरा कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। फिर से यहाँ पे वन उतार, वन उतार लिए। अब यहाँ पे अगर फिर से डेसिमल दिए और यहाँ पे हम लोग क्या देंगे, जीरो दे देंगे, ठीक है, यहाँ पे जीरो दे दिए। अब फिर से यहाँ पे थ्री लगाइए और यहाँ पे फिर से नाइन आएगा, फिर से वन उतारिए, फिर से जीरो लगाइए, फिर से ये थ्री आएगा। मतलब कितना टाइम भी, कितना बार भी आगे जाते चले जाइएगा आप, तो ये थ्री का कभी भी एंड नहीं होगा, ठीक है, कभी भी एंड नहीं होगा। तो उसको क्या कह देंगे, इसको नॉन टर्मिनेटिंग कह देंगे। मतलब इसका एंड कहीं भी नहीं हो रहा आगे जाकर, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, नॉन टर्मिनेटिंग बोलेंगे। मतलब आप लोग नॉन टर्मिनेटिंग का भी मतलब समझ गए, ठीक है।
थर्ड क्या बोल रहा है, रिपीटिंग, ठीक है, रिपीटिंग अब इसी में आएगा। जैसे देखिए ये मेरे पास क्या है, पॉइंट के बाद देखना, ठीक है, पॉइंट के बाद जैसे ये three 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 three, ये थ्री क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे यहाँ पे four five four five four five four five, ये सब क्या है, रिपीट कर रहा है। जब रिपीट करने लगे सेम टर्म, ठीक है, टू डिजिट्स का भी हो सकता है, थ्री डिजिट्स का भी डिजिट्स का भी हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे मान लीजिए वन जीरो वन, ठीक है, फिर से वन जीरो वन, ठीक है, फिर से वन जीरो वन, मतलब वन जीरो वन यहाँ पे फिर से रिपीट कर रहा है, फिर से रिपीट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे समझ में आ गया, मतलब रिपीटिंग का मतलब क्या हो कि वो बार बार रिपीट करे, तो आप यहाँ पे रिपीटिंग का मतलब भी समझ चुके हैं। और नॉन रिपीटिंग का मतलब क्या होता है, जो रिपीट नहीं करे। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम लोग ले ले रहे हैं, जैसे यहाँ पे वन जीरो वन, ठीक है, फिर से डबल जीरो वन, फिर से ट्रिपल जीरो वन, फिर से जीरो जीरो वन, ठीक है। यहाँ पे टेन रिपीट, मतलब यहाँ तक देखिए टेन, यहाँ पे रिपीट करना चाह रहा था ये टेन, लेकिन ये एक्स्ट्रा जीरो आ गया है, तो इसके रिपीटेशन को क्या कर दिया है, एंड कर दिया, ठीक है, मतलब ये रिपीट नहीं कर रहा है, ठीक है। फिर से देखिए टेन, लेकिन ये डबल जीरो एक्स्ट्रा आ गया, मतलब ये सब क्या कर रहा है, रिपीट नहीं कर रहा है। रिपीटेशन टेन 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 करना चाह रहा था, लेकिन ये एक्स्ट्रा जीरो आकर, यहाँ डबल जीरो आकर, यहाँ ट्रिपल जीरो आकर क्या किया, इसके रिपीटेशन को रोक दिया। मतलब नॉन रिपीटिंग का मतलब क्या होता है, जो रिपीट ना करे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर मतलब तो समझ गए यहाँ तक इन चारों पार्ट का मतलब। अब यहाँ पे देखिए इरेशनल नंबर का मतलब क्या होता है, क्या हो, नॉन टर्मिनेटिंग हो। नॉन टर्मिनेटिंग हो का मतलब क्या हो, जो टर्मिनेट नहीं करे और जो रिपीट ना करे। रिपीट ना करे मतलब ये रिपीट ना करे, उसको क्या कह देंगे हम लोग, इरेशनल नंबर कह देंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया होगा। चलिए, और यहाँ पे एक नोट पॉइंट आप लोग कर लीजिएगा कि every non terminating and non repeating decimal is irrational, ठीक है। Every non terminating and non repeating decimal is क्या, इरेशनल। इसको आप लोग क्या कीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। हम लोग अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सेकंड के फर्स्ट पार्ट से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू के फर्स्ट पार्ट से हम लोग स्टार्ट करते हैं और बीच बीच में जो कॉन्सेप्ट्स आएंगे उसको बीच में ही हम लोग देखते चलेंगे, ठीक है। मैंने अभी बताया इरेशनल नंबर का डेफिनेशन, सबसे पहले उससे देख लेते हैं, ठीक है। और याद रखिएगा रूल नंबर सेकंड क्या बोलता है कि अगर मेरे पास कोई भी रूट वाला है, ठीक है, स्क्वायर रूट है, ठीक है, स्क्वायर रूट है, और उसके यहाँ पे जो भी आ जाए एम, मान लेते हैं एम सेकंड रूट, देखिए एम ये क्या हो, किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो, मतलब परफेक्ट स्क्वायर कहने का मतलब वन का स्क्वायर कितना, वन नहीं होना चाहिए, टू का स्क्वायर कितना, फोर नहीं होना चाहिए, ठीक है, थ्री का स्क्वायर कितना, नाइन नहीं होना चाहिए, मतलब किसी का ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होना चाहिए। उस कंडीशन में भी हम लोग इसको क्या कह देंगे, इरेशनल बोल देंगे। थर्ड केस में क्या बोलता है, थर्ड केस में क्या बोलता है कि अगर हम लोग किसी का क्यूब रूट ले रहे हैं, ठीक है, जैसे थ्री का ले रहे हैं, ठीक है, तो ये अंदर जो थ्री आ रहा है किसी का क्यूब नहीं होना चाहिए। जैसे वन का क्यूब निकालिए तो कितना आ जाएगा, वन ही आ जाएगा। टू का क्यूब निकालिए मतलब क्या, two into two into two, एट आ जाएगा, मतलब इस टाइप से यहाँ पे किसी का क्यूब नहीं आना चाहिए, उस केस में भी हम लोग क्या कर देंगे, उसको इरेशनल कर देंगे। फोर्थ केस देखिए, एक पाई क्या है, एक इरेशनल नंबर है और 22 बाई सेवन एक रेशनल नंबर है। पाई इरेशनल नंबर क्यों है, क्योंकि पाई को अगर एक्सप्रेस कीजिएगा कितना आ जाएगा, उसका कुछ वैल्यू आएगा थ्री पॉइंट समथिंग वन फोर, ऐसे ऐसे बहुत चलता चला जाएगा उसको, इसलिए उसको हम लोग इरेशनल नंबर के कैटेगरी में रखते हैं, ठीक है। और 22 बाई सेवन ये क्या है, पी बाई क्यू के फॉर्मेट में है, इसलिए इसको क्या कर देते हैं हम लोग, रेशनल नंबर के फॉर्मेट में रखते हैं, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट यहाँ पे देखा जा सकता है 22 बाई सेवन, यहाँ पे फोर्थ केस देखिए क्या बोला गया, 22 बाई सेवन मेरा क्या है, एक रेशनल नंबर है क्या, रेशनल नंबर है क्या, तो इसको हम लोग रेशनल समझ जाइए कि ये रेशनल लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए ये मेरा क्या है, पॉइंट के बाद यहाँ पे जाकर क्या है, इंड हो गया, मतलब ये टर्मिनेटिंग है, ठीक है, टर्मिनेटिंग। और इरेशनल नंबर होने के लिए क्या होना चाहिए था, नॉन टर्मिनेटिंग होना चाहिए था, ये तो टर्मिनेट कर रहा है, यहाँ पे इंड हो गया, तो ये भी मेरा क्या हो गया, रेशनल नंबर हो गया, ठीक है। थर्ड, थर्ड पाई दिया गया मेरा, फोर्थ केस देखिए पाई क्या है मेरा, एक इरेशनल नंबर है, ठीक है, इरेशनल नंबर है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पॉइंट के बाद देखिए ये मेरा रेकरिंग का मतलब मैंने एक्सरसाइज वन सी में बताया था कि ये बार बार क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है, रिपीट कर रहा है, ठीक है। और मैंने अभी इरेशनल नंबर का डेफिनेशन बताया कि नॉन रिपीटिंग होना चाहिए, तो ये तो रिपीट कर रहा है, ये तो नॉन रिपीटिंग नहीं है। जब ये रिपीट कर रहा है तो इरेशनल नंबर नहीं है, मेरा क्या हो गया, ये भी मेरा रेशनल नंबर हो गया। इसको भी हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं एक्सरसाइज वन सी के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए, ये भी मेरा पॉइंट के बाद देखिए ये मेरा नॉन टर्मिनेटिंग तो है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे ये मेरा क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है क्या, six three six three six three क्या कर रहा है, बार बार रिपीट कर रहा है, लेकिन इरेशनल नंबर के लिए ये नॉन रिपीटिंग होना चाहिए, मैंने अभी बताया था डेफिनेशन में, ठीक है। तो ये भी मेरा क्या हो गया, रेशनल हो गया, ठीक है। अब इसको देख लीजिए, यहाँ पे मेरा क्या है, ये नॉन टर्मिनेटिंग तो है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखिए ये रिपीट किया, यहाँ रिपीट करना चाह रहा था, लेकिन ये जीरो के रिपीटेशन को तोड़ दिया, ठीक है। यहाँ ये भी रिपीट करना चाह रहा था, लेकिन ये डबल जीरो के रिपीटेशन को तोड़ दिया, मतलब ये नॉन रिपीटिंग है। जब नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग हो तो मैंने बताया था कि ये क्या हो जाएगा उस केस में, इरेशनल नंबर हो जाएगा, ठीक है। अब इधर आ जाते हैं, यहाँ भी देख सकते हैं ये मेरा रिपीट करना चाह रहा था, लेकिन ये जो एक्स्ट्रा थ्री आ गया है इसके रिपीटिंग को क्या कर दे रहा है, ब्रेक कर दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे रिपीटिंग ये सब क्या हो जा रहा है, ब्रेक कर दे रहा है, तो ये भी मेरा क्या हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग है और नॉन रिपीटिंग है, तो उस केस में हम लोग जानते हैं कि ये मेरा इरेशनल नंबर होता है, ठीक है। यहाँ से देखिए ट्वेल्व ट्वेल्व रिपीट करना चाह रहा था, लेकिन ये एक्स्ट्रा टू आकर इसके रिपीटेशन को ब्रेक कर दिया, तो ये भी क्या हो जाएगा, मेरा इरेशनल नंबर हो गया, ठीक है। अब रूट ट्वेंटी वन, केस नंबर कौन सा, टू। देखिए यहाँ पे मैंने क्या बताया था, जो रूट में यहाँ पे एम आता है, यहाँ पे जो आना चाहिए किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं आना चाहिए। 21 किसी का परफेक्ट स्क्वायर है क्या? नहीं है ना। जब 21 किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो उस केस में इसको हम लोग क्या कह देंगे, ये भी मेरा एक इरेशनल नंबर हो गया, ठीक है। चलिए अब इसको देखते हैं रूल नंबर थर्ड, ठीक है, टाइप थर्ड। उसमें क्या था कि किसी का क्यूब नहीं आना चाहिए, क्यूब रूट है, देखिए यहाँ पे क्यूब रूट है तो किसी का क्यूब नहीं आना चाहिए। यहाँ पे थ्री किसी का क्यूब है क्या? नहीं है, तो ये भी मेरा क्या हो गया, इरेशनल नंबर हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ अब हम लोग मूव करेंगे। इसको, इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री को देख रहे हैं, ठीक है। थ्री में करना क्या है, मेरे पास ये रूट टू दिया गया है और रूट थ्री दिया गया है और इसके बीच फाइंड क्या करना है, हम लोग को एक रेशनल नंबर फाइंड करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले रूट टू का वैल्यू हम लोग को पता होना चाहिए और रूट थ्री का वैल्यू पता होना चाहिए। एट्थ क्लास में आप लोग ने इसका रूट निकालना सीखा है और अब से क्या कीजिएगा, इन दोनों का तो याद कर लीजिएगा कि रूट टू का वैल्यू क्या होता है और रूट थ्री का वैल्यू क्या होता है। इसका जो वैल्यू होता है one point four one four होता है और इसका कितना होता है वन पॉइंट सेवन थ्री, कहीं कहीं टू भी लिखा जाता है, कहीं कहीं वन भी लिखा जाता है, ठीक है। तो हम लोग टू लेकर चलते हैं। चलिए अब इसमें क्या कर सकते हैं, इसके बीच एक रेशनल नंबर फाइंड करना है। 1.4 और 1.7 के बीच जो सिंपलेस्ट रेशनल नंबर हो सकता है वो क्या हो सकता है, 1 पॉइंट क्या हो सकता है, 5 हो सकता है। इसको चेंज कीजिए, इसको चेंज कीजिए तो डेसिमल में, तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्मेट में चेंज कीजिए, पॉइंट को नीचे लाइए तो यहाँ पे नीचे 10 हो जाएगा, इसको कट कर दीजिए थ्री बाई टू हो जाएगा। तो इसका एक रेशनल नंबर थ्री बाई टू हो सकता है और भी बहुत सारा हो सकता है, आप जितना निकालना चाहें उतना रेशनल नंबर हो सकता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देख रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर पढ़िएगा, इसमें क्या करना है, prove that root six is an irrational number, ठीक है। अभी तो हम लोग ने पढ़ा कि इरेशनल नंबर कौन कौन सा होता है, अब हम लोग को प्रूव करना है कि रूट सिक्स एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग रूट सिक्स को बेस मानकर, आप लोग को क्या मतलब क्या समझाना चाह रहा हूं कि अगर रूट सिक्स का बना लीजिएगा आप लोग तो रूट टू का भी बन जाएगा, रूट थ्री का भी बन जाएगा, रूट फाइव का भी बन जाएगा। कहाँ क्या क्या यूज करना है मैं बताता चलूंगा, ठीक है। तो बस इसको थोड़ा सा रटना है, रटना तो है मैं मानता हूं, थोड़ा सा रट लीजिएगा और इसी का प्रैक्टिस कर लीजिएगा टू पे, रूट थ्री पे, रूट फाइव पे और रूट सिक्स पे, तीन चार क्वेश्चन इस टाइप का बना लीजिएगा तो आपको कंठस्थ याद हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग जैसे जैसे स्टेप लिखेंगे वैसे वैसे आपको फॉलो करना है और मैं जैसे जैसे समझाऊंगा वैसे वैसे आपको समझ के इसको क्या कर देना है, प्रूव कर देना है। इसका लिखा हुआ फॉर्मेट मैं दे दूंगा, जैसे यहाँ पे ये देखिए मैंने लिख कर लाया, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन बाद में मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, रूट सिक्स को एक क्या करना है, इरेशनल नंबर प्रूव करना है, ठीक है। तो मैंने बताया कि root two, root three, root five सबका एक साथ मैं लेकर चलूंगा। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को क्या प्रूव करना है, इरेशनल नंबर प्रूव करना है। तो हम लोग इसको इरेशनल ना मानकर रेशनल नंबर मानकर चलेंगे और देखेंगे कि इसमें जो मैंने रेशनल नंबर माना है उसमें रेशनल नंबर का गुण प्रॉपर्टीज आता है कि नहीं आता। अगर नहीं आता तो हम लोग कह देंगे कि वो क्या है, इरेशनल नंबर। जैसे किसी लड़का को लड़का प्रूव करना है तो मैं हम लोग मान के चलेंगे कि ये लड़की है, अगर उसमें लड़की वाला प्रॉपर्टीज नहीं है तो उसको क्या कह देंगे कि लड़का है, ठीक है। वैसे इसमें हम लोग क्या करेंगे, इरेशनल नंबर प्रूव करना है, लेकिन हम लोग मान के क्या चलेंगे, रेशनल नंबर मान कर चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे इफ पॉसिबल, इफ पॉसिबल, ठीक है, एज्यूम that या फिर let root six is a rational number, मतलब हम लोग क्या मानकर चले हैं कि रूट सिक्स एक रेशनल नंबर है, ठीक है। यहां तक मान लिए। अब हम लोग को पता है जब रूट सिक्स एक रेशनल नंबर हो गया तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए रूट सिक्स जब रेशनल नंबर हो गया तो इसको हम लोग लिख सकते हैं root six equal to P by Q, क्योंकि हम लोग पढ़े हैं रेशनल नंबर का ये फॉर्मेट होता है। अगर यही रूट टू रहता तो यहाँ सिक्स के जगह टू रख देते, रूट थ्री रहता तो सिक्स के जगह थ्री, यहाँ भी थ्री, ठीक है। ऐसे आप लोग मतलब टू के जगह जहां जहां सिक्स है वहां वहां आप लोग टू कीजिएगा। अगर रूट के लिए टू के लिए पूछेगा तो रूट थ्री के लिए पूछेगा तो रूट थ्री, ठीक है, सब जगह थ्री चेंज करते जाइएगा, ठीक है। चलिए ऐसा तो यहाँ क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे वन होगा, यहाँ पे भी कुछ वन होगा, इसका मतलब हम लोग यहाँ से देख सकते हैं कि ठीक है पी और क्यू क्या है, एक मेरा इंटीजर है जिसका वन के अलावा कोई भी मेरा कॉमन फैक्टर नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे, क्या लिखेंगे, P and Q, where P and Q are are integers, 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 क्या हैविंग मतलब no common, having, having no common factor, common factor, common factor other than क्या, फैक्टर अदर देन वन, मतलब वन के अलावा यहाँ पे कोई भी आपको कॉमन फैक्टर दिख रहा है क्या, यहाँ से तो नहीं दिख रहा है। हम लोग रेशनल नंबर माने तो पी बाई क्यू के फॉर्मेट में आया, उससे हम लोग बता सकते हैं कि यहाँ वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोग लिख लिए। अब क्या करेंगे, इसको स्क्वायर करके देखते हैं, ये स्टेप आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो स्क्वायर करके देखेंगे तो स्क्वायर कीजिए तो रूट सिक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सिक्स स्क्वायर हो जाएगा, मतलब सिक्स हो जाएगा। रूट सिक्स का क्या हो जाएगा, अगर इसको स्क्वायर कीजिएगा तो स्क्वायर रूट को लेकर गायब हो जाता है, तो आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और इधर क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर आ जाएगा, और नीचे क्या आ जाएगा, क्यू स्क्वायर आ जाएगा। यहाँ पे लिखिएगा स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है। चलिए अब यहाँ से हम लोग क्या देख सकते हैं, क्यू स्क्वायर को इधर ले आइए, ठीक है। तो यहाँ क्या आ गया मेरे पास, सिक्स क्यू स्क्वायर आ गया, और यहाँ क्या आ गया मेरे पास, पी स्क्वायर आ गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ से एक चीज ऑब्जर्व कर सकते हैं, सिक्स को उधर कर दीजिए तो मेरा क्या आ जाएगा यहाँ पे पी स्क्वायर बाई क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। सिक्स को क्या किए इधर करके रख लीजिए, इसको रफ में करना है, ठीक है, इधर करके रख लीजिए तो पी स्क्वायर बाई सिक्स आ जाएगा। मतलब यहाँ से हम लोग देख सकते हैं ये जो सिक्स है पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो जब पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो उसका मतलब हम लोग कह सकते हैं इस पी को भी डिवाइड करेगा। जैसे पी को क्या लिख सकते हैं, पी स्क्वायर को p into p by six, तो ये जब पी स्क्वायर को सिक्स डिवाइड कर सकता है तो पी को नहीं कर सकता है क्या, कर सकता है ना। तो हम लोग बस इसको लैंग्वेज में लिखेंगे, क्या लिखेंगे, सिक्स डिवाइड्स, सिक्स डिवाइड्स क्या, सिक्स डिवाइड्स पी स्क्वायर, और उसी से हम लोग कह सकते हैं क्या कि सिक्स डिवाइड्स क्या पी है ना, डिवाइड्स क्या पी। जब पी स्क्वायर को कर रहा है तो पी को भी कर रहा है। अब यहाँ तक तो हम लोग ये चीज पढ़े क्या कि पी का वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। यहाँ पे एक चीज आया कि पी का सिक्स भी एक कॉमन फैक्टर है, क्यों, क्योंकि डिवाइड कर रहा है, ठीक है। जब फैक्टर है तो आगे देख करके देखते हैं कि क्यू का भी कुछ आ रहा है क्या, <coughs> ठीक है। चलिए तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे क्या एज्यूम कर लेंगे, पी के जगह हम लोग क्या कर लेंगे, पी के जगह यहाँ पे जब रूट सिक्स है तो हम लोग क्या करेंगे, पी के जगह सिक्स सी, जहां सी क्या है कोई अलग इंटीजर है, ये सब आपको रटना है, ठीक है। लेट, लेट क्या करेंगे, p equal to, p equal to क्या कर लेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे सिक्स है तो यहाँ पे भी सिक्स, जब यहाँ पे रूट टू का करते आते तो यहाँ पे टू आता, यहाँ पे टू आता, तो यहाँ पे हम लोग उसको टू सी एज्यूम करते, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम लोग क्या एज्यूम कर लेते हैं, सिक्स सी, ठीक है, where c is some integer, ठीक है। चलिए जब यहाँ पे p पुट कर रहे हैं किस, अब इसमें p के जगह सिक्स सी पुट कर रहे हैं तो यहाँ पे पुट कीजिए, ठीक है। तो सिक्स क्यू स्क्वायर तो पहले से है, सिक्स क्यू स्क्वायर पहले से है। अब p के जगह क्या पुट कर रहे हैं हम लोग, p के जगह सिक्स सी पुट कर रहे हैं, सिक्स सी पुट कर रहे हैं किस लिए, कि हम लोग को चेक करना है q का भी कोई कॉमन फैक्टर है क्या, इसलिए p का तो हम लोग निकाल दिए यहाँ से, p का, का क्या आ गया सिक्स एक कॉमन फैक्टर आ गया, तो हम लोग q का भी चेक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्वायर कर दीजिए, इसको अगर लिखना चाहें तो उधर हम लोग चल जाते हैं। देखिए इसको अगर लिखना चाहें तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्स क्यू स्क्वायर है इक्वल टू सिक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा क्या, थर्टी सिक्स, और यहाँ पे सी का स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है, सी का स्क्वायर, इसको आगे कट कर दीजिए, इसको कट कर दीजिए वन टाइम्स में, इसको सिक्स टाइम्स में, तो यहाँ पे क्यू स्क्वायर इक्वल टू कितना आ जाएगा, सिक्स सी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग देख सकते हैं, इसको अगर सिक्स को इधर कर दीजिए तो मेरे पास क्या, इसको रफ में लिखना है, ठीक है। इसको अगर सिक्स को इधर कर देंगे तो ये डिवाइड में आ जाएगा और मेरे पास क्या मिलेगा, क्यू स्क्वायर बाई सिक्स। यहाँ से तो देख पा रहे हैं कि क्यू, क्यू स्क्वायर मतलब सिक्स क्यू स्क्वायर को भी डिवाइड कर रहा है, मतलब सिक्स क्यू को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग को मिला कि क्यू का एक कॉमन फैक्टर क्या आ गया, सिक्स भी आ गया, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे सिक्स डिवाइड, इसको रटना है, थोड़ा सा रट लीजिएगा, दो चार बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है, तो आपका बन जाएगा, ठीक है, क्यू स्क्वायर। और सिक्स क्या करेगा, क्यू को भी डिवाइड करेगा, ठीक है, सिक्स डिवाइड्स क्यू, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग देखें कि सिक्स डिवाइड्स पी और यहाँ से क्या देखें <clears throat> सिक्स डिवाइड्स क्यू, मतलब क्या कि सिक्स पी और क्यू दोनों का एक कॉमन फैक्टर हो गया क्या, कॉमन फैक्टर हो गया क्या। तो यहाँ लिखेंगे hence, hence six is a common factor of, common factor of क्या, factor of P and Q, ठीक है। अब हम लोग पहले एज्यूम करके चले थे जब रेशनल नंबर, तो उस केस में क्या आया था कि P और Q का वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, और हम लोग यहाँ लाए तो P और Q का सिक्स भी एक कॉमन फैक्टर हो गया। ये कैसे पॉसिबल है, ये तो कभी पॉसिबल नहीं है। एक बार कहा जा रहा है कि वन के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं है और एक बार हम लोग ला रहे हैं तो सिक्स आ रहा है, ये कभी भी पॉसिबल नहीं है। एक कंट्राडिक्शन प्रोड्यूस हो रहा है। जैसे कंट्राडिक्शन का मतलब क्या होता है कि जैसे आपका कोई दोस्त है, ठीक है, और आपके पापा आपके दोस्त से पूछे, एक दोस्त से पूछे कि कहाँ था, तो मान लेते हैं मोहित के पास था, और एक दूसरा फ्रेंड है आपका रोहित, और रोहित बोल रहा है कि मेरे प-, मेरे घर पे, और मोहित बोल रहा है कि मेरे घर पे, और दोनों अलग, दोनों का घर अलग अलग जगह है। ये तो कभी पॉसिबल नहीं है ना कि रोहित, एक ही आदमी एक समय में रोहित के घर भी रहे और मोहित के घर भी रहे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो यही आ रहा है कि यहाँ पहले कहा गया कि वन है इसका कॉमन फैक्टर और यहाँ सिक्स भी आ रहा है, ये तो कभी पॉसिबल नहीं है। ये क्यों पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम लोग जो माने हैं, ये जो एज्यूम किए, यही मेरा क्या है, कंट्राडिक्शन प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो वही लैंग्वेज में लिख लीजिएगा, मैं अभी लगा दूंगा, और लास्ट में लिख दीजिएगा hence it's contradicts arises from B, uh, मतलब लिख लीजिएगा बी आर एज्यूमिंग वगैरह ये सब कुछ मैं दे दूंगा, और लिखिएगा hence root six is a irrational number, ठीक है। और अगर मान लीजिए रूट टू आ जाए तो यहाँ पे टू दीजिएगा, टू दीजिएगा, यहाँ भी टू कर दीजिएगा, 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 यहाँ भी टू आ जाएगा, और यहाँ भी टू सी स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ भी टू आ जाएगा, टू आ जाएगा, जब रूट टू आए तब। और वैसे ही रूट थ्री आए तो सब जगह थ्री आ जाएगा, रूट फाइव आए तो सब जगह रूट फाइव मतलब फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो आपको अगर लिखना है तो यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप लिख भी सकते हैं इसको, दो चार बार प्रैक्टिस कीजिए, रूट टू पे भी कर लीजिए, रूट थ्री पे भी कर लीजिए, रूट फाइव पे भी कर लीजिए, और एक बार रूट सिक्स पे भी कर लीजिए, तो आपको ये याद हो जाएगा, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव को डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव में भी हम लोग को क्या करना है, अब जितने भी क्वेश्चंस आएंगे सब में क्या करना है, प्रूव करना है। और इस टाइप का जिसमें, अ, प्लस के सिंबल में हो, जैसे यहाँ पे मेरे पास क्या दिया गया है, टू प्लस रूट थ्री दिया गया है, तो जितना भी प्लस टर्म टाइप का आएगा, जैसे किसी में दे देगा two plus five root two दे देगा, कुछ भी दे सकता है, तो उसको सभी को सेम अप्रोच से आपको क्या करना है, फॉलो करना है। एक समझ लीजिए, और वैसे ही आप सभी का बना भी सकते हैं, ठीक है। मेरे पास क्या दिया गया है, टू प्लस रूट थ्री का क्या करना है, इसको हम लोग को इरेशनल नंबर प्रूव करना है। और गिवन क्या है, यहाँ पे जो रूट थ्री है इसके बारे में पहले से बोल दिया गया है कि मेरे पास एक ये इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो इसमें भी क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहला काम करेंगे कि एज्यूम कर लेंगे मेरे पास क्या है कि एक रेशनल नंबर है, ठीक है। तो क्या एज्यूम करेंगे, let two plus root three Root three be a rational number, ठीक है। हम लोग क्या एज्यूम किए कि ये एक रेशनल नंबर है, ठीक है, जाहिर सी बात है ये रेशनल नंबर है, तो इसका फॉर्मेट किस टर्म में आएगा, तो हम लोग लिख सकते हैं two plus root three equal to P by Q. ये किस फॉर्म में आएगा, पी बाई क्यू के फॉर्म में आएगा, ठीक है। ऐसा यहाँ तक तो लिखना समझ गए, रेशनल नंबर मान लेंगे और इसको पी बाई क्यू के फॉर्मेट में लिख देंगे, ठीक है। और इस, इस टाइप के क्वेश्चंस में जितने भी इस टाइप का प्लस और माइनस टाइप के क्वेश्चन में आएंगे उसमें आपका एम एक ही रहना चाहिए कि जो मेरे पास रूट वाला टर्म दिया रहेगा उसको एक तरफ रखिएगा, बाकी जितने भी टर्म्स होंगे उसको इधर कर दीजिएगा, ठीक है। ताकि हम लोग यहाँ पे कंक्लूजन क्या निकालना है कि हम लोग का कंक्लूजन निकालना है कि इधर जो आएगा रूट थ्री मेरे पास क्वेश्चन में जो दिया गया एक इरेशनल है और इधर जो आएगा रेशनल आएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि हम लोग जो माने हैं वही क्या है, कंट्राडिक्शन प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो आपको यही करना है, ऐसे लिखने के बाद जो रूट वाला टर्म रहेगा उसको इधर ही रखिएगा, बाकी सारे टर्म्स को उधर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग क्या करेंगे, टू को क्या कर देंगे, उधर कर देंगे। तो यहाँ से हम लोग देख सकते हैं रूट थ्री क्या आ जाएगा मेरे पास, पी बाई क्यू माइनस क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे एक चीज समझिए, ये पी बाई क्यू क्या है मेरे पास, पी बाई क्यू एक रेशनल नंबर है, ठीक है, रेशनल नंबर यहाँ तक तो समझ में आ गया, ठीक है। और पी बाई क्यू मतलब ये rational number minus rational number करेंगे तो हम लोग को एक रेशनल नंबर ही मिलेगा, ठीक है। तो ये भी मेरा क्या आ गया, रेशनल नंबर हो गया, ठीक है। ये भी क्या है मेरा एक रेशनल नंबर है। इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिए ताकि आपका एक दो स्टेप बढ़ जाए, ठीक है, नहीं तो करने का तो यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या आ जाएगा, p माइनस टू क्यू, इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, नीचे क्यू क्यू आ जाएगा और ऐसे निकाल दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ गया मेरा, ये रेशनल है, ठीक है, रेशनल है। अब यहाँ पे पी बाई क्यू रेशनल है और पी बाई क्यू मतलब रेशनल नंबर में किसी टू क्या, टू भी तो एक रेशनल नंबर है, रेशनल नंबर में रेशनल नंबर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो भी मेरा रेशनल नंबर मिलेगा। अब जब रेशनल नंबर का ऑपरेशन होगा तो वो भी मेरा क्या होगा, रेशनल नंबर होगा। अब इधर मेरे पास क्या आ रहा है, रेशनल नंबर आ रहा है, लेकिन इधर मेरा क्वेश्चन में क्या दिया गया है, इधर मेरा इरेशनल नंबर दिया गया है। ये कभी पॉसिबल है क्या कि इक्वल के उधर टर्म कुछ और आए और इक्वल के इधर कुछ और आए? ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। इक्वल का मतलब क्या होता है, अगर थ्री इधर आ रहा है तो थ्री इधर आना चाहिए, मतलब इक्वल होना चाहिए। और यहाँ तो टर्म ही चेंज हो गया, इधर रूट, रूट थ्री क्या आ रहा है, इरेशनल आ रहा है, और इधर मेरा क्या आ रहा है, रेशनल आ रहा है, जो कि कभी पॉसिबल ही नहीं है। ये कॉन्ट्राडिक्शन क्यों प्रोड्यूस हुआ, क्योंकि हम लोग जो एज्यूम किए हैं, जो एज्यूम किए हैं यही हम लोग का माना हुआ गलत है, इसलिए लिख दीजिएगा hence two plus root three is a irrational number. आपको अगर ले, लिखना है तो अब मैं लगा देता हूं, इससे आप समझ कर क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप लिख भी सकते हैं, ठीक है।
आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर लिख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका थैंक यू स्लाइड लग गया। अगर आपको किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम होता है, यहाँ पे मेरा इंस्टा आईडी दिया गया, आप इंस्टा आईडी पे जाइए, फॉलो कीजिए और मुझे एक मैसेज कर दीजिए और बोलिए सर मुझे इस क्वेश्चन में नहीं समझ में आ रही है, ठीक है, तो मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा, ठीक है। देखने के लिए बहुत धन्यवाद। खेलते रहिए, पढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए। Thanks friends, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।